आंतराश्ट्रे विशाल मेडिकल कैम्प 28 फरवरी 2016 को और्गनाइस किया जाएगा जहां विश्वक के सबसे बड़े चिकितसक शिबीर में 5000 से अधिक डॉक्टर, 10,000 अर्दर चिकितसक कर्मी, 15,000 स्वयम स्वयक मिलकर 2,000,000 मरीजों की जाच करेंगे ये मेडिकल कैम मुंबई के BSNL Ground Santa Cruz में और्गनाइस किया गया है हमने उनको एक दिन में हर सुविधा प्रवाइब करने के लिए तकरीबन 5 या डॉक्तरों के टीम रहेगी, 10 यार नाशों के टीम रहेगी और तमाम गवर्णन आफ इंडिया के साथ काफी सारे बॉंबे के महरास्ट के और हिंफतान के तमाब सहरों की एंजियों हमारे साथ जूड करके हमारे शार्ट में साथ कदम इलाकर के चलने के लिए तयार हुई है और इनके शहयोक्षे हमारी ताकत के शार्षद हमारी कोशिश रही है कि हम 2,000,000 से ज्यादा ज्यादा हम पेशिंक बारे गंटे में लेग करके अपना बहुत बड़ा एक भारसरकार के लिए कि इस प्षि को से कहना चाहेंगा कि आप लोग एजुकेट रहें स्वस्त रहें जावरी कितने सेलिविट्री और कितने हम पॉल्टिक्स के लोग आएंगे बड़े तकरिबन गवर्मन्ट अफ इंडिया के राजना सिंगी हमारे मुक्य अतिति के तौर पर आएंगे हमारे यहां के चीप तक अद्लिख अजिसन चीप से Face Deborah जी चीप सेक३री जी चेप साथ-धकाफी इंडिया काफी एनडेश्री थी कि दना बड़ा इवेंट है . प्लानिंग के हिसाब से तो देखा जाए तो हर जगा से रिस्पोंस अच्छा है अभी मालवनी धारावी पुर्ला चांदवली इससे स्लम जगा से लोगों का रिस्पोंस आ रहा है कि हमें भी बहुत खुशे हो रही है कि हकिकत में ऐसा क्याम्प हर एक जगा पर होना चीह हम स्लम क्यात Dani फार इसका फैदा Best आपर कर रहे हो सब सब्सक्राइब नाए हमें उसकी प्रिपेट सा मिरती है और लोगों का रिस्पॉंस अब देख रहे हो मीडिया ने जिस तरीक छीज को यह उट जैसे गिरो जान से शुक्रिया करते हैं जोगों में एक अच्छेपंस से हमनों को जुड़े होे देख रहे हैं रिक्षा चाल कि हिंदुस्तान की चंता है कि अपने आप में सभी में चैलेंज है और चैलेंज को आप सब ने जिस तरीके का एक जिम्मा लिया है यह जिम्मा हर एक नागरिक ने लेना चीए आज हिंदुस्तान का हर कि हमारा भाई है हमारा जुड़ा हुआ इंसान है तो उसे हम अकेला नहीं चुड़ना चीए जिस तरीके से आज इतने बड़ी-बड़ी सुईदा मोदीजी ने दी हुई है सरकार ने हमें अच्छे से दिया है लेकिन हम लोगों तक कैसे पहुचाए हमें इसी में से हमारा एक ही जा रहा कि लोगों में आवर्नेस चला जाए है लोगों में खुद होके उम्लत ही होए कि ने हमको उस तो ऐसा सोशल काम करना चीए जिससे लोग जुड़े आदमी जु प्राइद के ने हमें कि लोगों के पास आया हो है कि डॉक्तर्स ये भरवाण है और भरवा नहीं आप लोंके लिपास आया हुआ है जाए जाव लोगों के ले जारहा खारत बहुत बठी बढ़ा एंट कि स्टरेटेजारी से लिए एकुली मेरा इसम उशरच है मैं चेर्में कम बैनिर देक्टर हूँ, अपनी अपनी फांडेशन है भी, इसका नाम है जागोरों जन्ता फांडेशन, इसे पहले भी काफी इसे सुच्छल गॉजस पे मैंने इवेंट किया है, लास्ट मेरा बड़ा इवेंट Mr. यूराज तिंग जो किर्केटर है, उनके अपनी इवेंट किया था, लूवेंटल जूहू पे, काफी अच्छा सक्सिस गया था, काफी बड़ा एमांट हम लोगों ने इतने भी इंडिया के काफी इंडिया के काफी इंट्रेक्शल लोगों ने पाटिसिपिट किया, इसी तरह ये रॉक्टर नेकुमार जो इकर रहे हम मुझे भी काफी सभी रहों कि बिना मीडिया के सपोर्ट के ताम लोगों कुछ नहीं कर पाएं, इंडिस्तान के अवाम है जो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, बड़े-बड़े हॉस्पिटल सोगरा, इस सब को आना चाहिए, बड़े-चलड के इस्सा लेना चाहिए, अपन सब को अबने 5,000 दोक्टर्स हैं, 15-20,000 लोगों का नर्से स्टाफ हैं, इसका फायता सब को उठाना चाहिए, बड़े-बड़े-बड़े को यही कहूंगा लोगों को, इसमें आये हैं कैम्प में 28 फलवरी को जुह अब यह से इल ग्राउंड नहीं और इसका भरपूर काफी जुड़ते के नदर आते हैं, हर भार आपको कहीं न कहीं, इस बार भी बहुत बड़ी इवेंट से बड़े में नदर आते हैं यार देखो, एसे पॉजस का नाता तो सारों साथ जुड़ा हुआ है और मेरे कि परसुनलेशन भी हैं इन लोगों को जुड़े लोगों को, मैं कहना चाहँँगा, 313 के जो लोग हो, 13 मेरा देखते हैं, सबका देखते हैं और शावासी देना चाहँँगा, अली का, दानीश का और उस्मान गणी का, जिनों इतने अच्छे तरीके से लोगों की हल्प करने के लिए उसको बढ़ावादिया है तो हम बरी बरी थैंक्फूल पिदर, हैपी तू हीर, कि उनों ने मुझे बुलाया और आए पार्ट बने का मोका दिया तू है यंग लोग हैं लोग का सोच रहे और उत्साव यज़ चोच ब ज़याहक है तो समाज के लिए अच्छा है अब इंटेन्मेक्स से थालूग रखे हैं वे इतना बड़ा बड़ा वर्स यह सबस्क्राइब कर दितना तरहा है, km मैं वह बड़ा खाले हिए, इतना वर्स टुक आपक्राइब बड़ा जया ही और शॉट Ал्याल मेरी प्लेकों करें और लागेशनारी सेँ हैं तो रभी मेरी बादा फ्सक्राय एट सब्सक्राइब करें करें दो करें हो लागे यहां बड़ते हैं तो मैं भी पीपोरी को अप्सक्राइब परनाइब नैडल नगरी काहँ पर हैं और मैं आपके मार्गम से यह संदेश देना चाहता हूँ कि मैं भी एक बेसिकली सोसल ऑगनेस्ट चला रहा हूँ और यहां जो हल्थ केम्पोरी एक अंतरासी इस्तर पे हो रहा है और जिसके फाइदा समाज के हर स्तर के लोगों मिलता है कि लिएका और जैसा कि आप जानते हैं सद्रूर समाज में स्वास्त, सुरच्छा और बेसिकली लाइक जो एजुकेशन, सिक्षा यह तीनो थरोहर है और उसमें अच्छा स्वास्त हो बाकी सब की भी परिकल्पना कर सकते हैं और अच्छे स्वास्त के लिए अगर आप देखेंगें अभी देश भी इसमें काफी प्लोर से चल पड़ी है ऐसा स्वाच्छ भाहरत के हम परिकल्पना कर रहे हैं तो स्वाच्छ भाहरत से डेफिनेटली हमारे देश समाज स्वास्त समाज होगी और यह जो अर्के अच्छे चीजों के लिए बहुत बहुत बड़ा आप देखेंगें और यह समाज के लिए बहुत बहुत बड़ा आप देखेंगें